ओम शांति। आज आपका 105 दिन का महावरदान और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें संशय और निश्चय के दोनों पहलुओं को समझाते हैं। संशय है तो आपकी निश्चित ही आपकी विजय नहीं होने वाली है, आप हार खाएँगे। अगर आपके मन में थोड़ा सा भी संशय है, क्या होगा, कैसे होगा, होगा नहीं होगा, कर पाएँगे नहीं कर पाएँगे, तो फिर निश्चित ही आपकी पराजय है। और अगर आपके मन के अंदर संकल्प है कि परमात्मा मेरे साथ है, तो कोई भी चीज में, कोई भी माया के प्रकोप में, किसी की, किसी भी प्रकार की, कोई भी प्रकार की अगर आपको कोई भी परेशानी आए जीवन में, आप आगे बढ़ते ही जाएँगे। अब वो परेशानियाँ क्या हैं उसके बारे में भी आज हम बातचीत करेंगे। तो देखें आज बाबा कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं संशय के संकल्पों को समाप्त कर। अब संशय के संकल्प क्या क्या आते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। मायाजीत बनने वाले विजयी रतन भव। मायाजीत बनने वाले विजयी रतन भव। इंसान आज जीने की कोशिश कर रहा है, सांस लेने की कोशिश कर रहा है, धन संपत्ति को बचाने की कोशिश कर रहा है। इस समय में जब ऐसी महामारी चल रही है तो इंसान चाहे वो अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे किसी भी धर्म का हो, किसी भी प्रांत का हो, कोई भी किसी भी प्रकार के धर्म का हो, वो आज अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है। इस समय ना हिंदू, ना मुस्लिम, ना सिख, ना ईसाई, कोई कुछ नहीं देख रहा। इस समय हर कोई सर्वाइवल मोड में आया हुआ है। तो इस समय ही हमें देखना है कि क्या हमारे अंदर निश्चय है कि हमारे अंदर संशय है। तो परमात्मा कहते हैं विस्तार में, कभी भी पहले से ये संशय का संकल्प उत्पन्न ना हो। पहले से ही आपने एक कदम लिया परमात्मा की तरफ, आपने सात दिन का कोर्स किया, आपको ज्ञान मिला परमात्मा का, और आपने उसमें डाउट लाया कि क्या ये सही नॉलेज है, क्या ये सत्य है, क्या आत्मा का ज्ञान जो मैंने पाया वो सत्य है कि नहीं है। अगर आपने ये सब कुछ में डाउट लाया तो उत्पन्न ना हो कि ना मालूम हम फेल हो जाएँ। कि परमात्मा ने कहा है कि फेल क्या है, ये भी एक ईश्वरीय विश्वविद्यालय है जो कि हमें तैयार कर रहा है भविष्य के लिए। कलयुग का अंत तो सामने खड़ा है, आप देख ही रहे हैं न्यूज़ चैनल खोल करके कहीं पर युद्ध हो रहा है, कहीं पे आपको कोविड की सिचुएशंस बढ़ती हुई दिख रही हैं। इंसान अहंकार में आकर के ये कह रहा है कि हमारा जो जितना भी हमारे पास में ज्ञान है, विज्ञान है, उसके द्वारा हम इसको जीत पाएँगे। ज़रूर जीतें, लेकिन ये एक ऐसी छाप छोड़ देगा जिसके कारण से दुनिया बदल जाएगी। और किस तरफ मुख मोड़ लेगी वो दुनिया? वो कलयुग के अंत की तरफ मुख मोड़ लेगी, जहां पर कुछ भी साधारण नहीं रहेगा अब से। तो परमात्मा कहते हैं इस समय पर ऐसे टाइम पर जो हम बच्चे हैं जिन्होंने परमात्मा का ज्ञान लिया हुआ है, क्या हमारे अंदर संशय आ सकता है कि क्या मैं पास होऊँगा? क्या मेरे अंदर क्रोध, काम, वासनाएँ सारी चीज़ों के ऊपर मेरी जीत होगी कि नहीं होगी? क्या मेरे अंदर अहंकार कम होगा, ईर्ष्या, द्वेष कम होगा कि नहीं होगा? क्योंकि अंत के समय में परमात्मा ने कहा है, जिसके अंदर भी काम, क्रोध, लोभ, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, घृणा, नफरत, आलस्य, अलबेलापन, ये सारी कमजोरियाँ रहेंगी तो जो आत्माएँ शरीर छोड़ रही होंगी त्राही त्राही करके, चाहे वो बम विस्फोट में छोड़ रही हो, चाहे ऐसी बीमारियों के द्वारा छोड़ रही हो, जिसको कहा जाता है कि अकाले मृत्यु, अपने समय से पहले मृत्यु हो जाना, दुख में मृत्यु होना, वो आत्माएँ भटकती हुई जो कमज़ोर आत्माएँ हैं, जिनके अंदर काम, क्रोध, लोभ, अहंकार अभी भी है, उनके अंदर प्रवेशता करेंगी। तो ऐसे समय पर क्या आप शक्तिशाली हो? क्या आपके अंदर वो ताकत है कि आप पवित्रता से परमात्मा की लगन में रह करके उनके चारों तरफ़ वाइब्रेशन फैला करके अपने आप को भी सेफ़ रखें ऐसी आत्माओं से और और आत्माओं को भी सेफ़ रख पाएँ। तो ये घटनाएँ हो रही हैं सारी दुनिया में। सपने आ रहे हैं लोगों को, रात भर नींद नहीं आ रही है लोगों को। तो इस समय क्या हम निंद्रा जीत होकर के परमात्मा की याद में बैठ करके रह सकते हैं? नहीं तो हमें भी ये सारी चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी अगर हमारे अंदर कमजोरियाँ हैं। तो अगर आपके अंदर क्रोध की कमजोरी है तो आपको वैसी आत्मा आपके शरीर में प्रवेश करके आपको तंग करेंगी। रात को सोने ना देना, गंदे सपने आने, डरावने सपने आने, ये सारी चीज़ें नींद में भी जीत पाना हमें है। तो परमात्मा कहते हैं, ये नहीं कि सिर्फ़ जब आप जागृत अवस्था में है आप जीत पाए, लेकिन नींद में भी अगर आपको सपनों में भी कोई अगर आपको तड़पाता है, कोई आत्मा आकर के आपको परेशान करती है, इसका मतलब आपके अंदर अभी भी वीकनेसेस हैं, आप कमज़ोर हैं, तो आप विजय नहीं हैं। और विजय रत्न बनने के लिए अपने आप को सर्वशक्तिवान से जोड़ना ज़रूरी है। तो फिर आगे देखें बाबा क्या कहते हैं। बाबा कहते हैं, इसीलिए <clears throat> हार हो जाती है, संशय बुद्धि होने से ही हार हो जाती है। संशय मतलब डाउट आना। इसलिए सदा यही संकल्प हो कि हम विजय प्राप्त करके ही दिखाएँगे। देखेंगे, पता नहीं होगा नहीं होगा, मैं कर पाऊँगी या कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा, पता नहीं परमात्मा ने मुझे चूज किया है कि नहीं किया है इस कार्य के लिए, क्या मेरे अंदर इतनी शक्ति है कि नहीं है, पता नहीं, मैं तो बहुत लेट आई हूँ इस ज्ञान में, ब्रह्मा कुमारी इसका ज्ञान तो सौ वर्ष होने वाले हैं, ऑलमोस्ट कुछ ही वर्ष रह गए हैं, मुझे पहले क्यों नहीं मिला, इतना समय क्यों लग गया, कुछ ही वक्त रह गया है, कलयुग का विनाश का समय आने वाला है, क्या मैं इतने कम समय में आगे बढ़ पाऊँगी नहीं बढ़ पाऊँगी आत्मा। तो ये सारे संशय के संकल्प हैं। परमात्मा कहते हैं मैं तुम्हारे साथ हूँ, मेरा हाथ पकड़ के रखो, हर घड़ी सांसों सांस मुझे याद करो। फिर परमात्मा कहते हैं विजयी तो हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, परमात्मा ने मुझे चूज किया है, उन पर विश्वास रखें, उन पर निश्चय रखें, तो मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है विजय होना।
ऐसे अधिकारी बनकर कर्म करने से विजय अर्थात सफलता का अधिकार अवश्य प्राप्त होता है। तो अगर विश्वास है तब जाकर हमारे सर, सारे कर्म सच्चे होंगे, परमात्मा की गाइडेंस या डायरेक्शन के अनुसार होंगे। नहीं तो अगर हमें डाउट है तो हम फिर से रावण की तरफ, शैतान या सेटन की तरफ, या हम काम क्रोध लोभ मोह अहंकार को इस्तेमाल करने वाले व्यक्ति अगर बन गए तो फिर हमारी तो पराजय निश्चित है। परमात्मा कहते हैं मेरे अनुसार चलो तो संशय बुद्धि नहीं होगे और तुम्हारी विजय निश्चित है। तुम पवित्र बनकर के परम धाम चले जाओगे, क्योंकि बिना पवित्र बने कोई भी परम धाम वापस लौट नहीं सकता। उसको त्राही त्राही करके शरीर छोड़ना पड़ेगा। आप सोचें इस गहरे ज्ञान को। फिर परमात्मा कहते हैं अधिकार, फिर बाबा कहते हैं सिद्ध अधिकार है। ऐसे अधिकारी बनकर कर्म करने से विजय अर्थात अर्थात सफलता का अधिकार अवश्य प्राप्त होता है। सोचें, सफलता जरूर होगी आपकी, हंड्रेड परसेंट गारंटी परमात्मा देते हैं। इसी से विजयी रत्न बन, क्या बनेंगे? विजयी रत्न। मैं विजयी रत्न आत्मा हूं। ये है हमारा स्वमान या सेल्फ रिस्पेक्ट या अफर्मेशन बोले, जो भी आप कहें इसको, बन जाएँगे। इसलिए मास्टर नॉलेजफुल, मैं आत्मा कौन हूं? एक और स्वमान, मास्टर नॉलेजफुल। मेरे अंदर परमात्मा के द्वारा दिया हुआ स्व का ज्ञान, मैं आत्मा ने कितने जन्म लिए, मैं आत्मा इस धरती पर कब आई, और अब इस कलयुग का अंत कब है, और अब ये सतयुग कब आने वाला है, सारी धर्म की आत्माओं को शरीर छोड़ के परमधाम कब जाना है, सारे चक्र का ज्ञान हमें आ गया है। तो मैं क्या बन गई? मास्टर नॉलेजफुल के मुख से ना मालूम शब्द पता नहीं होगा नहीं होगा, ना मालूम शब्द कभी नहीं निकलना चाहिए। ये परमात्मा का फरमान है। आप डाउट में कभी नहीं आ सकते जब आपको सारा ज्ञान मिल चुका है। तो आप इस गहरे वचनों को, आप परमात्मा के दिए वचनों को सोचें गहराई से और सात दिन का कोर्स करें, क्योंकि उसके अंदर सारे राज हैं, रहस्य हैं कि भविष्य में आगे क्या-क्या होने वाला है और हमें अपने आप को कैसे बचाना है इन सारी चीज़ों से। इसी के साथ आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें। ओम शांति।